नमस्कार, मेरा नाम है pradeep chauhan और आप देख रहे हैं मेरा चैनल khabarhaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी। दोस्तों, लोकसभा चुनाव के 4 जून को जो नतीजे आए थे उसके बाद एक चीज तो तय हो गई थी कि bjp के अंदर उत्तर प्रदेश को लेकर सिर फुटावल बहुत जल्द होने वाला है। यूं तो अरविंद केजरीवाल ने पहले ही कह दिया था कि जो yogi adityanath है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, उनकी कुर्सी चंद दिनों की है, लेकिन उस वक्त चुनावी स्टंट मान के yogi adityanath ने ही इसको रिजेक्ट कर दिया था। हालांकि ना नरेंद्र मोदी, ना गृह मंत्री अमित शाह, ना जेपी नड्डा की तरफ से इस पे कोई रिएक्शन आया था। लेकिन जब नतीजे आए और यूपी में bjp को बहुत बड़ी करारी हार मिली तो यह माना जा रहा था कि अब मिशन योगी हटाओ जल्द शुरू होगा, और अब लगता है कि मिशन योगी हटाओ शुरू हो चुका है। मोदी शाह ने फिलहाल योगी के खिलाफ जो मुहिम चलानी थी उसकी शुरुआत कर दी है, लेकिन इसके लिए एक बड़ा नायाब तरीका निकाला है। उन्होंने सीधे-सीधे पार्टी के तौर पर इसकी शुरुआत नहीं की है। पहली चाल अपने सहयोगी के हाथों चलवाई है, तो सहयोगी है अपना दल एस की anupriya patel, जो दूसरी बार मोदी सरकार में मंत्री बनी है। anupriya patel ने बाकायदा एक चिट्ठी लिखकर yogi adityanath को कटघरे में खड़ा करने की कोशिश की है। anupriya patel ने जो चिट्ठी लिखी है yogi adityanath को, आपकी स्क्रीन पर है, उसमें वो लिखती हैं कि उनके पास कुछ लड़के आए हैं और काफी लड़के आए हैं, मतलब उन्होंने शिकायत की है कि उत्तर प्रदेश में जो आरक्षित सीटें होती हैं, सरकारी जो भर्तियां होती हैं, उनमें अनक्वालिफाइड या नॉट सेटिस्फैक्ट्री कह के उन भर्तियों को नहीं किया जाता और उन्हें जनरल कैटेगरी में बदलकर जनरल कैटेगरी के लोगों को भर्ती किया जाता है। ये शिकायत anupriya patel ने yogi adityanath से की है और कहा है कि इस पर ध्यान दिया जाए। ये पहला, और जो चिट्ठी की वर्डिंग है वो चिट्ठी की वर्डिंग बहुत स्ट्रांग है। एक मुख्यमंत्री को अभी मंत्रिमंडल बने कुछ दिन ही हुए हैं, अभी anupriya patel ने ढंग से अपना चार्ज भी नहीं संभाला और सीधे मुख्यमंत्री yogi adityanath को चिट्ठी लिख डाली। अब आप समझ ही सकते हैं कि anupriya patel अपने दम पे तो इतनी जल्दी ऐसी चिट्ठी लिख नहीं सकती, बिना ऊपर से पूछे ये चिट्ठी जा नहीं सकती। लेकिन yogi adityanath भी नहीं मानने वाले हैं। उन, उनकी तरफ से जो उत्तर प्रदेश चुनाव लोक सेवा आयोग है उसने भी बाकायदा चिट्ठी लिख के जवाब दिया है और नियमावली दिखाई है कि ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है। रिक्तियों के सापेक्ष किसी भी श्रेणी में अभ्यर्थी न्यूनतम अर्हता अंक नहीं पाते तो उपलब्ध नहीं होते तो ऐसी अनभरी रिक्तियों को किसी अन्य श्रेणी में परिवर्तित करने का अधिकार आयोग नहीं है। केंद्र की nda सरकार में स्वास्थ्य एवं कल्याण राज्य के बावजूद anupriya patel के ऐसे पत्र से राजनीतिक क्षेत्र में तरह-तरह की बहस छिड़ गई है।
न योगी झुकने वाले हैं, न मोदी शाह पीछे हटने वाले हैं। योगी जी के पास सुना है संघ का साथ है और भी कुछ लोगों का साथ है, और मोदी शाह ने ठान लिया है कि उत्तर प्रदेश की वजह से जो दो सौ बहत्तर से कम रह गई bjp, उसका हिसाब किताब तो चुकाना है। अब इसके बीच में फंस रही है anupriya patel. anupriya patel शायद इकलौती सांसद जीती है इस बार उनकी पार्टी की और मंत्री पद मिल गया है और सीधे पंगा ले लिया है yogi adityanath से, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री से। और सब जानते हैं कि yogi adityanath भी उत्तर प्रदेश में मोदी से कम नहीं है। yogi adityanath की पॉपुलैरिटी उत्तर प्रदेश में काफी है। अब ऐसे में न योगी पीछे झुकेंगे ना मोदी जो है वो पीछे हटेंगे। anupriya patel ने जो चिंगारी सुलगाई है, इस चिंगारी की जो कहते हैं कि मार बहुत दूर तक जाएगी और इसका असर बहुत जल्दी देखने को मिलेगा, क्योंकि सब जानते हैं कि ये जो anupriya patel की चिट्ठी है, दरअसल चिट्ठी नाम उनका है लेकिन शब्दावली किसी और की है और इशारा किसी और का है और yogi adityanath को घेरने की कोशिश है। यूं भी दोनों कैंपों की तरफ से एक दूसरे पर हार का ठीकरा फोड़ा जा रहा है। मोदी शाह कैंप कहता है कि उत्तर प्रदेश में yogi adityanath ने वो जोर नहीं लगाया लोकसभा चुनाव में जो लगाना चाहिए था, इसलिए bjp को हार मिली। और yogi adityanath कैंप कहता है कि ये गलत कैंडिडेट की वजह से हार मिली है और ये कैंडिडेट उन्होंने नहीं चुने, दिल्ली हाईकमान से चुने गए थे। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में संगीत सोम और संजीव बालियान के बीच जो चल रहा है वो भी किसी से नहीं छुपा। bjp के दो बड़े नेता एक दूसरे पे कटाक्ष कर रहे हैं। yogi adityanath तो आरएलडी के साथ जो समझौता हुआ, yogi adityanath गुट उसको भी जिम्मेदार ठहरा रहा है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उसका फायदा होने की बजाय पार्टी को नुकसान हुआ है। और आपको मालूम है जयंत चौधरी के साथ yogi adityanath ने गठबंधन नहीं किया था, वो दिल्ली के लेवल पर गठबंधन हुआ था। जयंत चौधरी को भी इस बात का एहसास है कि वो बड़ी स्टिकी विकेट पे है, वो भी अब इन दो बड़े-बड़े पार्टों के बीच में पिसने के लिए तैयार है। वो भी गेहूं बन चुके हैं, anupriya patel गेहूं बन चुकी है, वो भी गेहूं बन चुके हैं। अब इन दोनों मोदी और योगी के बीच में जो टसल है, उसके बीच में इस तरह की चीजें आपको अक्सर देखने को मिलती रहेंगी। अब दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी ने न सिर्फ इस लोकसभा चुनाव में बेहतरीन परफॉर्मेंस किया, बल्कि 2027 के लिए पूरी उम्मीद जग गई है पार्टी को कि अब पार्टी के पास बहुत खुला मैदान है, पार्टी बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकती है 2027 के, और इसकी तैयारियां समाजवादी पार्टी ने अभी से शुरू कर दी है। कांग्रेस को बहुत बड़ी उम्मीद नजर आ गई है। कांग्रेस 6 लोकसभा सीट जीती है और साथ में राहुल गांधी ने रायबरेली को अपना चुनाव क्षेत्र चुनकर वायनाड छोड़कर साफ संदेश दे दिया कि अगला निशाना उनका उत्तर प्रदेश में ही है, जहां वो पार्टी को खड़ा करना चाहते हैं। अभी अप्रत्याशित bjp की हार देखते हुए मायावती को भी अपनी गलती का एहसास हो गया है और मायावती भी दोबारा से अपनी पार्टी को खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। यानी 27 में आपको 4 बड़ी पार्टियां एक साथ खड़ी दिख सकती हैं, बराबरी पे खड़ी दिख सकती हैं। और समाजवादी पार्टी और कांग्रेस अगर गठबंधन में वो चुनाव लड़ती हैं तो जाहिर सी बात है मुश्किलात yogi adityanath के लिए और bjp के लिए बहुत होंगी और मायावती के लिए तो होंगी ही होंगी। अब ऐसे में मोदी को शायद एक बहाना और मिल जाए कि yogi adityanath के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है, तो इसलिए जैसे अक्सर वो कई राज्यों में मुख्यमंत्री बदल दिया करते हैं लास्ट मोमेंट पे, गुजरात, हरियाणा आपने देखे हैं, असम, तो हो सकता है उत्तर प्रदेश में भी यही चीज करने की कोशिश करे और yogi adityanath को बदलकर किसी और को, किसी और चेहरे को वहां कमान दे दे। लेकिन जानकार कहते हैं कि सब कुछ हो सकता है, उत्तर प्रदेश में ये नहीं हो सकता, क्योंकि yogi adityanath ना मनोहर लाल खट्टर है, ना गुजरात के कोई नेता है। yogi adityanath आज तक जो अपनी राजनीति करते हैं, गोरखपुर से लेकर लखनऊ तक जो पहुंचे हैं, वो अपनी राजनीति में अपने दम पर पहुंचे हैं, उनके पीछे मोदी शाह का योगदान या उनका जोर नहीं है, इसलिए yogi adityanath झुकने वाले नहीं हैं। दरअसल ये सारी की सारी उत्तर प्रदेश में क्या bjp के बीच होगा, कैसे bjp में सिर्फ फुटबॉल होगा, क्या आगे होगा, ये सारा डिपेंड करता है महाराष्ट्र, हरियाणा, झारखंड के चुनाव पर। अब आपको मालूम है हरियाणा में bjp की दो बार की सरकार है, तीसरी बार उसको रिपीट करने का चांसेस बहुत कम है फिलहाल। अर्बन वोट उनको लोकसभा में मिला, पांच सीट ले गए, लेकिन पांच सीट कांग्रेस उनसे छीन गई। लेकिन विधानसभा चुनाव में कहते हैं कि विधानसभा चुनाव में बिल्कुल अलग मुद्दे होते हैं, इस बार bjp की सफाई होने वाली है। उधर महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी ने लोकसभा चुनाव में परफॉर्म करके दिखा दिया कि अब दरअसल लोग उकता चुके हैं bjp की पॉलिटिक्स से और bjp की पार्टी तोड़ो पॉलिटिक्स से। कल फ्रीबीज बांटी बजट में, इतने सारी फ्रीबीज बांटी गई है महागठबंधन की सर, ये महायुति सरकार की तरफ से कि जो मोदी जी कहते थे कि फ्रीबीज से दूर रहना चाहिए, रेवड़ियों से दूर रहना चाहिए, राजनीति में रेवड़ी नहीं होनी चाहिए, उन्हीं की पार्टी ने कहा जाता है कि जितनी रेवड़ियां कल उन्होंने ऐलान किया है बजट में, उसके लिए अस्सी हजार करोड़ चाहिए और उस महाराष्ट्र पे शायद पहले से ही आठ लाख करोड़ का कर्ज है। तो इस तरह के अब हथकंडे अपना रहे हैं, लेकिन फिर भी माना यह जा रहा है कि अब जब महाविकास अघाड़ी अपने वादे लेकर आएगा तो वो bjp के इन वादों पर और भारी पड़ेंगे, क्योंकि बाकी राज्यों में भी जो अभी तक जिस तरह के वादे किए गए हैं कांग्रेस की तरफ से, उसको देखते हुए तो लगता तो यही है। तीसरा झारखंड। झारखंड में कल हेमंत सोरेन बेल मिल गई, जेल से बाहर आ गए। ये एक बहुत बड़ा झटका है bjp के लिए। कुछ लोगों का कहना है कि bjp ने जानबूझ के थोड़ा सा मामले को ढीला छोड़ा ताकि हेमंत सोरेन को जमानत मिल जाए, क्योंकि अगर हेमंत सोरेन जेल में रहते तो विधानसभा चुनाव के दौरान पूरा आदिवासी वोट उनको शिफ्ट हो जाता, क्योंकि एक नैरेटिव बन गया था कि एक आदिवासी मुख्यमंत्री को जेल में डाला गया, तो इसलिए bjp ने जानबूझ के मामला ढीला छोड़ा और हेमंत सोरेन को बाहर आने दिया, बेल पे आने दिया। लेकिन ये मामला इतना आसान नहीं है, क्योंकि तीन चार महीने में कुछ चीज़ें इतनी जल्दी नहीं बदलने वाली है। जो एक नैरेटिव बनाने में झारखंड मुक्ति मोर्चा कामयाब हो गई है, वो नैरेटिव विधानसभा चुनाव में और बढ़ने वाला ही, ये जानकार कहते हैं, क्योंकि अब तो हेमंत सोरेन बाहर आ गए हैं। कल उन्होंने आते ही जो अपनी बातें कही, जो जो उनके साथ जिस तरह का मामला हुआ, उसके बाद अब ये सारी चीज़ों को हेमंत सोरेन गली गली गांव गांव ले जाने के मूड में है। अब झारखंड में आपको मालूम है कि आदिवासियों के बीच में झारखंड मुक्ति मोर्चा की एक अलग पैठ है। bjp ने बहुत कोशिश की उस पैठ को कम करने की, लेकिन नहीं कर पाई। ऊपर से ये जो नई, किसको क्या कहेंगे, एनर्जाइज्ड कांग्रेस दिख रही है आपको झारखंड मुक्ति मोर्चा के साथ झारखंड में पूरा जो कदम से कदम मिला के चलने को तैयार है। बाकायदा कांग्रेस हाईकमान ने इसको लेकर बैठक की है, बाकायदा लोगों की ड्यूटियां लगाई गई है, एक प्लान चॉकआउट किया जा रहा है झारखंड के लिए भी कि वहां पार्टी किस तरह से चुनाव प्रचार करेगी, कैसे चुनाव में उतरेगी और बड़े चेहरों को वहां पर उतारने में पूरी तैयारी की जा रही है कि जो इंचार्ज है या जो कमान सौंपी जाएगी वो सचिन पायलट या ऐसे कुछ बड़े, इस तरह के बड़े चेहरों को वहां उतारने की तैयारी है। तीसरी पार्टनर आरजेडी तो है ही है, वो तो तेजस्वी यादव कमान अपने हाथ में। तो इतना आसान नहीं है झारखंड भी bjp के लिए जेएमएम से या जेएमएम गठबंधन से वापस हासिल करना। तो इस इन तीनों चुनाव के नतीजों के बाद सारा कुछ फिर डिपेंड करेगा कि उत्तर प्रदेश में कैसे तोड़फोड़ की जाती है, उत्तर प्रदेश में कैसे बदला जाएगा, पूरा मंत्रिमंडल बदला जाएगा या सिर्फ मुख्यमंत्री बदला जाएगा, बदला जाएगा तो क्या ये पॉसिबल होगा या फिर वही टसल देखने को मिलेगी जो एक बार काफी हद तक टकराव की स्थिति तक पहुंच गई थी 2019 के बाद, लेकिन टाल टल गई किसी तरह से संघ की वजह से, लेकिन अब की बार तो संघ भी एक तरफ नजर आ रहा है। खैर ये अभी कुछ दिन और फिलहाल मुझे लग रहा है 2024 निकल जाएगा आराम से। 2025 में बहुत कुछ होने वाला है। 2024 में तो आपको ये विधानसभा चुनाव मिलेंगे, इनके नतीजे देखने को मिलेंगे, वही राजनीति देखने को मिलेगी। लेकिन 2025 में bjp और nda में जो अंदर घटपट होगी ना, वो बहुत कुछ देखने को मिलेगी। फिलहाल इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। pradeep chauhan को दीजिए इजाजत। नमस्कार।